जय हिंद साथियों, बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आप सभी प्यारे साथियों का BA Semester Wala में। साथियों, आज के इस क्लास में हम लोग कवर करेंगे BA 4th semester का ये इकोनॉमिक्स का पेपर है। पेपर का नाम है money banking and public finance. ये फर्स्ट पेपर है, सेकंड पेपर भी मैं जल्दी आप लोगों को प्रोवाइड करा दूंगा। देखिए, पेपर का नाम है ई सी ओ 203। ये दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय का प्रश्न पत्र है। यदि आपके कॉलेज में BA 4th semester का एग्जाम नहीं हुआ है इकोनॉमिक्स का, ठीक है, तो यह प्रश्न पत्र आपके लिए रामबाण साबित होगा, क्योंकि साथियों इसी से रिलेटेड प्रश्न आपके एग्जाम में आएंगे। देखिए, 50 प्रश्न इसमें पूछे गए हैं आपके कॉलेज में। इससे देखिए, मैं झूठ नहीं बोलूँगा, 10 से 15 प्रश्न हर साल रिपीटेड होते हैं, वो आएंगे ही आएंगे, तो इस प्रश्न पत्र से आएंगे, ध्यान रखेंगे इस बात को साथियों। और इस प्रश्न पत्र को शेयर जरूर करिएगा अपने दोस्तों के साथ, ठीक है, और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा भाई लोग, ताकि फिफ्थ सेमेस्टर में भी आप हमारे साथ एकदम शानदार तरीके से तैयारी कर सकें, ठीक है। चले स्टार्ट करते हैं साथियों, देखते हैं इसमें पहला प्रश्न आपका क्या पूछा था। देखिए, जब भी आप परीक्षा में बैठेंगे तो जो भी इंस्ट्रक्शन यहाँ पर दिए दिए रहते हैं, ठीक है, महत्वपूर्ण निर्देश, उसे ज़रूर पढ़ लें। पढ़ने में कितना समय लगा भाई लोग, केवल 2 से 3 मिनट लगेगा, ठीक है, तो ज़रूर पढ़ लिया कीजिए। इसमें पहला प्रश्न आपका पूछा साथियों, मुद्रा वही है जो मुद्रा का कार्य करे, मुद्रा की यह परिभाषा किस अर्थशास्त्री ने दी है? तो हार्टले विदर्स ने दी है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट था आपका इसमें। चलें, दूसरा प्रश्न आपका इसमें पूछा था साथियों, जब किसी वस्तु को मुद्रा के रूप में प्रयोग किया जाता है तो उसे किस प्रकार की मुद्रा कहा जाता है? ठीक है, जब किसी वस्तु को आप मुद्रा के रूप में प्रयोग कर रहे हैं तो उस मुद्रा को क्या कहा जाएगा भैया? तो वस्तु मुद्रा कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका। तीसरा प्रश्न आपका इसमें पूछा था, निम्नलिखित में से कौन मुद्रा का प्राथमिक कार्य है? तो जो मूल्य का मापक होता है यह मुद्रा का प्राथमिक कार्य होता है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। चलिए जल्दी जल्दी देखने का प्रयास करेंगे। चौथा नंबर प्रश्न है आपका, मुद्रा के आकस्मिक कार्यों का सर्वप्रथम प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया था? तो प्रोफेसर किनले द्वारा किया गया था। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। प्रश्न नंबर 5 क्या है साथियों आपका, सांकेतिक सिक्का में संबंधित सही विकल्प का चुनाव कीजिए। ठीक है, सांकेतिक सिक्का से संबंधित साथियों सही विकल्प का हमें चुनाव करना है, तो देखना पड़ेगा हमें अंकित मूल्य इक्वल टू धात्विक मूल्य, तो ये आपका इनकरेक्ट है। दूसरा है अंकित मूल्य जो है वो धात्विक मूल्य से छोटा होता है, ये भी आपका इनकरेक्ट है। सी वाला क्या दिया है, अंकित मूल्य जो होता है धात्विक मूल्य से क्या यह बड़ा होता है, बिल्कुल ये भी आपका इनकरेक्ट हो जाएगा। इनमें से कोई साथियों, इनमें से कोई भी आपका सांकेतिक सिक्का से संबंधित विकल्प नहीं है। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा।
प्रश्न नंबर छः पूछा है आपका साथियों, अच्छे मुद्रा के गुण से संबंधित सही विकल्प का चुनाव कीजिए। तो स्वयं स्वीकृति होता है, ठीक है, यूनिवर्सल एक्सेप्टेंस जिसे बोलते हैं, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। चले सातवां प्रश्न है आपका, ग्रेसन का नियम संबंधित है। ग्रेसन का नियम किससे संबंधित है भैया? तो मुद्रा की पूर्ति से संबंधित है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, सप्लाई ऑफ मनी, ठीक है। चले आगे बढ़ते हैं, आठवां प्रश्न आपका बहुत ही शानदार दिया है, प्रोफेसर फिशर के समीकरण को किस प्रकार से लिखा जाता है? तो ऑप्शन नंबर डी इसमें आपका करेक्ट था साथियों, ठीक है। डी ऑप्शन में क्या दिया है, P equal to M V plus M square V square upon T, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। चले नवा प्रश्न आपका, निम्नलिखित में से कौन वैधानिक मुद्रा है? तो जो प्रचलित मुद्रा होता है साथियों, ठीक है, करेंसी इन सर्कुलेशन, ठीक है, ये क्या है, प्रचलित मुद्रा आपका वैधानिक मुद्रा होता है। चलिए दसवां प्रश्न बहुत ही शानदार पूछा था, निम्नलिखित समीकरणों में से कौन नगद शेष समीकरण का मार्शल द्वारा प्रतिपादित समीकरण है? तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका साथियों इसमें, ठीक है, M equal to K Y plus K one A, ठीक है। चले ग्यारहवां प्रश्न आपका क्या पूछा है इसमें, प्रश्न नंबर ग्यारह पूछा है आपका, उच्च शक्ति मुद्रा से संबंधित सही विकल्प का चुनाव कीजिए। पूछा क्या है, उच्च शक्ति मुद्रा से संबंधित सही विकल्प कौन है भैया? तो जनता के पास करेंसी प्लस रिजर्व बैंक के पास अन्य जमा, तो बिल्कुल करेक्ट है आपका। जनता के पास कुल तरल मुद्रा प्लस आवश्यक रिजर्व मुद्रा, ये भी आपका सही है, ठीक है, आवश्यक रिजर्व अनुपात होना चाहिए। सी वाला क्या दिया साथियों, जनता का कुल सावधि जमा, ठीक है, और आवश्यक रिजर्व अनुपात, ये भी आपका उच्च शक्ति मुद्रा से संबंधित है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा उपरोक्त सभी। चले बारहवां प्रश्न देखेंगे आपको क्या है, निम्नलिखित किस स्वर्णमान के अंतर्गत देश में सोने के सिक्के चलन में होते हैं? तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका साथियों, स्वर्ण विनिमय मान, ठीक है। चले आगे बढ़ते हैं साथियों, प्रश्न नंबर तेरह देखेंगे क्या है, प्रोफेसर किन्स ने निम्नलिखित किस उद्देश्य हेतु मुद्रा मांग की बात कही है? तो लेन देन उद्देश्य, सुरक्षात्मक उद्देश्य, सट्टा उद्देश्य, ये सभी ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा आपका। प्रश्न नंबर चौदह क्या पूछा साथियों, सूचकांक बताते हैं दो विभिन्न समयों पर मुद्रा की क्रय शक्ति में परिवर्तन को बताते हैं सूचकांक। चलें आगे बढ़ते हैं, पंद्रह नंबर प्रश्न है, सूचकांक का संबंध होता है, सूचकांक का संबंध संयुक्त कीमत स्तर से होता है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। प्रश्न नंबर सोलह क्या है, भारतीय मुद्रामान में क्या होता है भैया, भारतीय मुद्रामान में कागजी नोट प्रधान मुद्रा है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका।
चले सत्रह नंबर प्रश्न आपका पूछा है, अच्छे मुद्रामान में कौन सा गुण विद्यमान रहता है? तो स्वर सर्व स्वीकृति होती है, मूल्य स्थिरता होता है, परिचायकता भी होता है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा आपका। प्रश्न नंबर अठारह पूछा है, व्यापारिक बैंकों के उदार ऋण नीति का परिणाम है, मुद्रा स्फीति है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। इन्फ्लेशन बोलते हैं इसे, ठीक है, इन्फ्लेशन। चले प्रश्न नंबर उन्नीस क्या है, यदि सरकार अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए मुद्रा छापती है तो इस प्रकार की स्थिति कही जाती है। तो इस प्रकार की स्थिति को चलन स्फीति कही जाती है, ठीक है, करेंसी इन्फ्लेशन बोलते हैं। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर बीस क्या है, विश्वव्यापी मंदी आई थी, कब आई थी भैया? वर्ष 1930 में विश्वव्यापी मंदी आई थी, ठीक है। चलें प्रश्न नंबर 21 पूछा साथियों, पूर्ण रोजगार बिंदु से पहले होने वाली स्थिति को कीन्स ने किस नाम से संबोधित किया है? तो अर्ध मुद्रा स्फीति से संबोधित किया है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। चले बाईस नंबर प्रश्न क्या पूछा है साथियों, बाईस नंबर प्रश्न सही से दिखाई नहीं दे रहा, ठीक है, इंग्लिश में पढ़ने का प्रयास करते हैं। Change in money supply after change in high power currency is, तो कॉल्ड मनी मल्टीप्लायर बोलते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। देखिए जिन्होंने प्रश्न पत्र भेजा है सही से नहीं भेजा है, ठीक है, फिर भी हम लोग पढ़ने का प्रयास करेंगे। Who among the following has the rights to control credit by changing bank rates, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है। समझ में आ रहा है ना? देखिए नहीं समझ में आएगा तो आप लोग आराम से क्लास को रोक करके जो हिंदी में लिखा है साइड में आराम से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। देखिए निम्नलिखित में से कौन संगठित द्वितीय बाजार का अंग है? तो मुद्रा बाजार है, साख बाजार है, पूंजी बाजार है, ठीक है, कैपिटल मार्केट, क्रेडिट मार्केट और money market. Option number D correct हो जाएगा। चलिए पच्चीस नंबर प्रश्न देखेंगे क्या है, भारतीय मुद्रा बाजार किस क्षेत्र के अंतर्गत आता है? Indian monetary market comes under which sector, किस क्षेत्र के अंतर्गत आता है? संगठित क्षेत्र के अंतर्गत आता है, ठीक है, ऑर्गेनाइज सेक्टर के अंतर्गत। प्रश्न नंबर छब्बीस क्या पूछा है, भारत में बैंकिंग आयोग की स्थापना कब की गई थी? तो सन उन्नीस सौ उनहत्तर में, ठीक है, 1969 में। प्रश्न नंबर सत्ताईस क्या पूछा है, मुद्रा संकुचन के कारणों हेतु निम्नलिखित में से सही विकल्प चुनिए। बैंक दर में वृद्धि, साख मुद्रा की पूर्ति में कमी, भारी मात्रा में करारोपण, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी।
प्रश्न नंबर अट्ठाईस क्या पूछा है, व्यापारिक बैंकों द्वारा निम्नलिखित में से किस प्रकार के ऋण प्रदान किया जाता है? तो अधिव-, अधिविक वर्ष ऋण और अग्रिम, नगद साख, ये सभी ऋण प्रदान किए जाते हैं। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर उनतीस आपका इसमें पूछा था, निम्नलिखित में से कौन व्यावसायिक बैंकों का प्राथमिक कार्य है? तो जमा स्वीकार करना व्यावसायिक बैंकों का प्राथमिक कार्य है। प्रश्न नंबर तीस का पूछा है, निम्नलिखित में से कौन विकास बैंक की श्रेणी के अंतर्गत नहीं आता है? तो जो निर्यात आयात बैंक होते हैं साथियों, ये विकास बैंक की श्रेणी में नहीं आते हैं। प्रश्न नंबर इकतीस क्या पूछा है, व्यापारिक बैंकों के प्रथम राष्ट्रीयकरण के समय कुल कितने बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था? तो कुल चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर बत्तीस क्या है, व्यापारिक बैंकों के द्वितीय चरण का राष्ट्रीयकरण कब किया गया था? तो सन 1980 में किया गया था। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। प्रश्न नंबर तैंतीस क्या है, निम्नलिखित में से कौन साख निर्माण का आधार है? तो व्यापारिक बैंक में जनता की प्राथमिक जमा जो होती है ये साख निर्माण का आधार होता है। प्रश्न नंबर चौंतीस क्या है, प्रश्न नंबर चौंतीस बताइए साथियों, नगद कोष की मात्रा में कमी करके बैंक अपनी साख निर्माण की शक्ति में क्या करते हैं, संतुलन ला सकते हैं। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर पैंतीस है, व्यापारिक बैंकों के प्रथम राष्ट्रीयकरण के समय भारत का प्रधानमंत्री कौन था? तो इंदिरा गांधी थी। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। बहुत ही शानदार प्रश्न है, ये प्रश्न हर साल पूछा जा रहा है। प्रश्न नंबर थर्टी सिक्स है, निम्नलिखित में से किस व्यापारिक बैंक का राष्ट्रीयकरण प्रथम राष्ट्रीयकरण के समय हुआ था? तो पंजाब नेशनल बैंक का। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। प्रश्न नंबर सैंतीस है, भारत में क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की शुरुआत हुई। भारत में क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की शुरुआत 1975 में हुई थी। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, ये भी हर साल पूछा जाता है साथियों। प्रश्न नंबर थर्टी एट क्या है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना कब की गई थी? तो 1935 में की गई थी। ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी पूछता है आपके। प्रश्न नंबर थर्टी नाइन है, इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया के राष्ट्रीयकरण के पश्चात उसे किस नाम से जाना जाता है? तो उसे भारतीय स्टेट बैंक के नाम से जाना जाता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर चालीस क्या है, देश में बैंकिंग व्यवस्था का संरक्षक कौन है? देश में बैंकिंग व्यवस्था का संरक्षक रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया होता है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। प्रश्न नंबर इकतालीस क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य केंद्रीय बैंक का कार्य नहीं है? तो जो जमा स्वीकार करना तथा ऋण प्रदान करना, ये आपका केंद्रीय बैंक का कार्य नहीं है।
प्रश्न नंबर 42 क्या पूछा है, केंद्रीय बैंक के साख नियंत्रण के विभिन्न नीतियों में कौन सी विधि गुणात्मक विधि के अंतर्गत आता है? तो साख मुद्रा की राष्ट्र नीति, ठीक है, रेटिनेशन ऑफ क्रेडिट मनी। चले आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर 43 है, 43 नंबर पूछा है, देश के अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का संरक्षण निम्नलिखित में से कौन करता है? तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया करता है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। प्रश्न नंबर 44 है, सरकार बैंकर एजेंट एवं वित्तीय सलाहकार की सेवा निम्नलिखित में से कौन संस्था प्रदान करती है? तो यूनिट ट्रस्ट ऑफ इंडिया प्रदान करती है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर 45 है, निम्नलिखित में से कौन, सॉरी, निम्नलिखित में से किस बैंक का विलय इंपीरियल बैंक में किया गया था? बहुत ही शानदार प्रश्न है ये। तो उपरोक्त सभी, जो बॉम्बे बैंक था, ठीक है, बैंक ऑफ मद्रास था, बैंक ऑफ बंगाल था, इन सभी का इंपीरियल बैंक में विलय किया गया था। इंपीरियल बैंक को साथियों बाद में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है, अभी ऊपर आपने पढ़ा है, ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर 46 है, भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण कब किया गया था? बताइए। सन उन्नीस सौ उनचास में, ठीक है, 1949 में भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण किया गया था। प्रश्न नंबर 47 है, जिन स्थानों पर रिजर्व बैंक की शाखा नहीं है वहां भारतीय रिजर्व बैंक के प्रतिनिधि के रूप में कौन कार्य करता है? तो भारतीय स्टेट बैंक काम करती है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। प्रश्न नंबर 48 है, मौद्रिक नीतियों के उद्देश्य से संबंधित सही विकल्प का चुनाव कीजिए। तो भुगतान संतुलन एवं विनिमय दर की स्थिरता, मूल्य स्थिरता, आर्थिक विकास, ये सभी क्या है भैया, मौद्रिक नीति के उद्देश्य से संबंधित सभी विकल्प आपके सही हैं। प्रश्न नंबर 49 आपका पूछा था, भारतीय रिजर्व बैंक के अनुसार एम टू में सम्मिलित होता है। एम टू में एम वन प्लस डाक घरों में बचत जमाएं सम्मिलित होती है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर फिफ्टी पचास नंबर है, भारतीय रिजर्व बैंक के अनुसार एम थ्री में सम्मिलित होता है तो एम वन प्लस बैंकों की सावधि जमाएं सम्मिलित होती है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। जो देखिए फोर्टी नाइन नंबर प्रश्न और फिफ्टी, फिफ्टी प्रश्न आपका, ये दोनों बहुत ही शानदार प्रश्न है, हर साल पूछे जाते हैं, ध्यान रखिएगा इस बात को, आपके कॉलेज में भी पूछे जाएंगे। ये पेपर जरूर शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, ठीक है। जल्दी मिलते हैं साथियों नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।